वेलकम बैक दोस्तो नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजीनर कुमार मनी स्वागत करता हूँ आपके यूटूब चैनल जोब इंडिया में दोस्तो बहुती बड़ी खुश कबरी लेकर आ चुका हूँ राजस्थान स्यच्चो भरती 2020-1500 पदोग पर भरती यहाँ पर जो है मनजूर कर दिये गए हैं अब आपका जो यहाँ पर टोटल वेकिंसी 7810 स्यच्चो के लिए हो चुकी है इसका जो रेजल्ट है बिलकुल डेट कन्फरम हो चुका है कब तक रेजल्ट आने वाला है किस कारण से रेजल्ट जो है यहाँ पर लेट हो रहा है पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले है रोलंबर जो है लिखने में त्रोटी हो गई है इसलिए थोड़ा समय लग रहा है चलिए आफीसली जो न्यूज निकल के आ रही है उस पर लेकर चलते हैं पूरी जानकारी बिलकुल आफीसली है हना चलिए देख लेते हैं पूरी जानकारी तो हमारे साथ बने रही है पूरा वीडियो देखिए ये न्यूज निकल के आ रही है यहाँ पे देख सकते हैं आफीसली न्यूज है हना जिसमें केमूनिटी हेल्थ आफीसर भरती से जुड़ी आज की बड़ी खबर 24-12-2020 का जो है ये न्यूज निकल के आ रहा है जिसमें एक सबताह बाद जारी होगा बहु परतिच्चित भरती का परिडाम इसी भरती में सामिल किये गए है 1500 नए पद दरसल 6,310 पदों के लिए आयोजित की गई थी भरती परिच्छा इसके बाद मुख मंतरी गैलोद ने 1500 और पदों के लिए सबकृत दे दी है इन अतरिक्त पदों को भी इसी भरती में सामिल करने की फाइल मंजूर कर दिये गए है ऐसे में कुल 7,810 पदों के लिए जारी किया जाएगा परिडाम लेकिन सूत्रों के हवाले से खवर भिलाल डेटा के लिनिंग का काम चल रहा है इसमें क्या हुआ था कि अब बिर्तियों के जो रोलंबर है रोलंबर लिकने में तुरूटी हो गई थी इसी कारण जो है अब इस सभी परिकिया को पूरा करने में लगभग एक सब्ताल लग सकता है तो यह मान की चले कि एक जनवरी यह कि जनवरी 2021 तक जो है आपका यहां पर रेजल्ट आफीसिली डेकलियर कर दिया जाएगा इसकी कटाफ बिल्कुल कम जाने वाली है तो आप लोगों के लिए बहुती बड़ी अपडेट है बहुती बड़ी खुसकबरी है जी हां तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो वीडियो को सेर कर दो और जानदा से जानदा जो है इस वीडियो को जरूर सेर करेए दोस्तों को बताइए आपका रेजल्ट जल्दी आने वाला है अब जो है 7,810 पर यह भरती जो है समझो निकाले गई है और इसका जो रेजल्ट है यह 7,810 पर ही आने वाली है तो इसका रेजल्ट जो है एक जनुरी 2021 तक आने वाली है यह बिल्कुल ओफीसली अपडेट निकल की आ रही है तो और भी कोई इंफार्मेशन चाहती हो नीचे कमेंट कर सकती हो मिलते हैं नेच्ट वीडियो में घन्यवाद